केंद्र सरकार की जनहितकारी योजनाओं का लाभ जरूरतमंद लोगों तक पहुंचाने के उद्देश्य से विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत की गई है। योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने की कड़ी में बैतूल जिले के भैंसदेही में एक शिविर का आयोजन किया गया, जहां पर सभी सरकारी योजनाओं के बारे में लोगों को जानकारी दी गई। देखिए ये खास रिपोर्ट। विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत भैंसदेही में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें स्वास्थ्य विभाग, आजीविका मिशन, कृषि विभाग सहित अन्य विभागों के स्टॉल लगाकर लोगों को जानकारी दी गई। वहीं इस दौरान बैतूल लोकसभा से सांसद दुर्गादास उइके ने कहा कि विकसित भारत संकल्प यात्रा वंचितों और अंतिम छोर के व्यक्तियों को शासन की प्रमुख योजनाओं से जागरूक कर उन्हें लाभान्वित करना है। वहीं संकल्प यात्रा को लेकर नगर परिषद भैंसदेही के अध्यक्ष मनीष सोलंकी ने मीडिया से बातचीत कर अपनी बात रखी।
भैंसदेही नगर परिषद अंतर्गत जितने भी ऑफिसर डिपार्टमेंट आते हैं, सभी डिपार्टमेंटों ने अपने अपने शिविर लगाए गए। <coughs> कार्यक्रम में की अध्यक्षता सम्माननीय बैतूल हरदा जिले के सम्माननीय सांसद डी डी उइके जी द्वारा की गई एवं नगर परिषद के गणमान्य नागरिक जिसमें जिला पंचायत सदस्य राजा राजा चाचा जी, पूर्व नपा अध्यक्ष अनिल सिंह ठाकुर जी, पूर्व भाजपा जिला उपाध्यक्ष प्रदीप सिंह किलेदार जी और पूर्व नपा उपाध्यक्ष एवं जनपद सदस्य वर्तमान ऋषभदास सावरकर एवं भाजपा मंडल अध्यक्ष केसर लोखंडे की मौजूदगी में कार्यक्रम संपन्न हुआ, जिसमें विकसित भारत संकल्प यात्रा में हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री सम्माननीय नरेंद्र मोदी जी द्वारा जो राष्ट्रीय स्तर से जो योजनाएं चलाई जा रही जिसमें आयुष्मान योजना अंतर्गत लाखों परिवारों को पाँच लाख तक के इलाज के लिए मतलब कहीं भटकना नहीं पड़ता है। एक कार्ड मात्र से मतलब उनकी इलाज हो जाता है। नहीं तो अगर ये कार्ड नहीं होता तो हमारे गरीब तबके के आदिवासी बहुल्य क्षेत्र के लोग अपनी ज़मीन को कहीं साहूकार के पास रखकर इलाज कराना पड़ता था, परंतु आज आयुष्मान कार्ड के इससे उनको काफ़ी सहूलियत मिल रही है। वहीं गर्भवती महिलाओं के लिए भी सरकार द्वारा राशि दी जा रही है, जिसमें खुद के लिए और बच्चे के लिए मतलब अच्छे से प्रोटीन विटामिन युक्त मतलब लड्डू या फिर जो भी अनाज खा सके, जिसमें उसका बच्चों का और गर्भवती महिलाओं का ध्यान रखे।
बता दें कि विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत इन दिनों पूरे देश भर में आयोजन आयोजित किए जा रहे हैं, जिनका उद्देश्य सरकार की योजनाओं को लोगों तक पहुंचाना है। Bureau report, MP news, Betul.